बुद्माइं इस्टुएंट्स वेलकम तो मैं चैनल मुई सर्स लेक्चर आज मैं आपको क्लास 10 से 4 चेप्टर यानि क्वालिटिक एक्वेशन की एंसी आइटी से एक्ससाइज 4.3 का कुशिन मैं फोर्थ कराऊंगा देखें कुशिन का मतलब है कि एक बंदा है रहमान उसकी जो एजिस के रैसी प्रोकल का सम है उसकी जो एज है उसके रैसी प्रोकल फिर उसका सम लेकिन एज कब-कब लेनी है तीन साल पहले और पांच साल बाद यानि कि रहमान की एज जो तीन साल पहले थी और एक जो पांच साल बाद होगी उन दोनों एजिस का पहले रैसी प्रोकल करना है उसके बाद उनका सम करना है सम आफ दा रैसी प्रोकल करके सम करना है तो किसके एक्वल है वन बाई थिरी क बताइए उसकी present age क्या है तो देखिए सबसे पहले जो पूचा जाता उसको let कर लेते हैं let his present age be x years माल लेते हैं जो रह्मान की present age है वो x years है ठीक है चलिए तो अब देखिए मैं पहले यहापे लिख रहा हूँ कि आज अगर उसकी age अगर x है तो तीन साल पहले कितनी age होगी रह्मानस एज 3 years ago या before 3 years कुछ भी लिख सकते हैं 3 years ago is equals to x minus 3 कैसे suppose आज कोई बंदा 15 साल का है तो 3 साल पहले कितना रहा होगा 12 कैसे 15 में से 3 minus कर दिया यानि कि present age में से minus करना है तो present age उसकी x है तो 3 साल पहले कितनी होगी x minus 3 ठीक है रह्मानस age after 5 years 5 साल बाद कितनी होगी क्या रहा है न 5 years from now 5 साल बाद कितनी होगी x plus 5 क्यों अगर आज x है तो 5 साल बाद x plus 5 का हो जाएगा अब according to the question ATQ according to the question question क्या करा है देखे ऐसे पढ़ा की जा है हमसे the sum of the पहले sum बोलाए sum का मतलब है plus plus लगा लिए हमने किसका sum reciprocals reciprocals सुनते ही दिमाग में आना चाहिए one upon something reciprocals reciprocals किसका रह्मान की यह जो 3 साल पहले थी 3 साल पहले कितनी थी यह x minus 3 लेकिन इसका reciprocals क्या होगा one upon x minus 3 और और जो 5 साल बाद में होगी उसका reciprocals यानिकी one upon x plus 5 यह जो ages का sum है उसका वो 1 by 3 के एक को ले इतना clear हो गया चलिए यह plus में ठीक से लाए तो ठीक है आप दोनों का क्या ले लेंगे यहां से lcm कितना आ जाएगा x minus 3 और x plus 5 इससे x minus 3 से divide हो गया क्या पच्छा x plus 5 plus x plus 5 से यह गया यानिकी x minus 3 बंजा x minus 3 1 by 3 यह तरह clear है x और x कितना हो जाएगा यहां पर देख लेती है 2x 5 में से 3 या क्या बचा plus का 2 और नीचे नीचे x minus 3 का x plus 5 में multiply होगा या तो यह कह सकती है कर लीजिए x का x में किया x square x का 5 में किया plus का 5 x minus 3 का x में किया minus के 3 x और minus 3 का 5 में किया minus 15 सही है इदी equals 2 क्या चल ला है 1 by 3 चल ला है सही है अब देखिए 3 का multiply मैं इसमें कर देता हूँ तो 6 x plus 6 हो जाएगा ठीक है तरीका 2 में होगा तरीका 2 x में होगा तो 6 x और 326 यहां से क्या बचेगा x square कैसे बचेगा अच्छा इस पूरे term का हम किसमा multiply करेंगे ऊपर 1 में ही तो करेंगे cross multiply तो 1 में करो तो वही आएगा 1 से कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं यानि कि x square 5 x में से 3 x किया तो plus का 2 x और minus के 15 इतना clear है अब देखिए यहां से x square तो as it is रहेगा मैं इन वाले terms को उधर ले जा रहा हूं transpose कर रहा हूं यह तो x square as it is रहा यह 6 x उधर जाके minus हो जाएगा तो 2 x में से अगर minus 6 x गए तो minus के 4 x ठीक है और यह plus का 6 उधर जाके minus हो जाएगा तो minus के 15 पहले से लिखे हुए और minus के 6 से जाके minus के 21 हो गए overall तो यहां पे friends हमारी एक equation बन किया गई quadratic equation क्या x square minus 4 x minus 21 is equal to 0 question को solve कर देता हूं आपने दोनों ही तरीके सीख लिया है मैंने आपको middle term भी सिखार की है quadratic formula भी सिखार का किसी तरी कर सकते है मैं फिलाल में से middle term से कर देता हूं क्या है मेरे पास x square minus 4 x minus 21 is equal to 0 ठीक है चलिए बताइए multiply करके तो 21 आए और plus minus करके 4 आना चाहिए minus का 7 x और plus का 3 x सही है गलत तो नहीं है 7 और 3 7 मैं से 3 गई तो 4 7 3 जा 21 दोनों में से क्या common आ जाएगा दोनों में से हम x common ले लेंगे बचेगा x minus 7 इसमें से 3 common लिया तो बचा x minus 7 यानि कि एक bracket common आया x minus 7 और फिर बचा x plus 3 is equal to 0 इन दोनों में तो x minus 7 common आ गया यह x plus 3 दोनों को एक एक करके क्या करेंगे? 0 के equal लखेंगे फ्रेंड्स में अपने description में अपने page का link छोड़ दूँ आप मेरे page को भी like कर सकती है लेखिए x minus 7 को हम 0 के equal लखेंगे x plus 3 को भी 0 के equal लखेंगे सही है तो यहां से x की value एक आगई 7 और एक आगई x की value minus 3 अब आप सब जानते है एज कभी भी negative में तो हो नहीं सकती है तो यह तो हम लेंगे ही नहीं ठीक है तो finally answer क्या हो गया therefore x equals to 7 years यानि कि हमने x को क्या माना था हमने रह्मान की present age मानी थी यानिकि रह्मान की जो present age है वो 7 साल है 7 years clear यह हम लेंगे नहीं क्योंकि नेगेटिव एज कें नेवर भी नेगेटिव एज कभी नेगेटिव में नहीं हो सकती तो फ्रेंड्स यह था इसका solution आपको सौन यह आगया होगा अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब करना न भूले और मेरे चैनल को हिट करना नभूले बैल आइकन को हिट करना नभूले ताकि आप मेरी सारी वीडिएज देख सकें थैंक्यू